स्वारा की रसोई में आप शबी का श्वागत है आज मैं साउथ इंदियन सांबर की रेश पी शेयर करूंगी फ्रेंड जैसे साउथ इंदियन में लोग सांबर बनाते हैं उस तरह का तो मैं अधाइसो ग्राम अरहर दाल इसे तूर दाल भी बोलते हैं तो मैं इसे 20 मिनेट के फूल गया है यह मेरा दो टुकड़ा गूड है 25 ग्राम चार इमली है जो मैं फूलने के लिए पाने में डाल दियूं और दस से बार कड़ी पत्ते हैं एक मिडियम साइज के प्याजबा में बारी काटी हूं दो हरी मिर्च काटी हूं एक धनिया पता में काटी हूं और चार ह९जा साहर बीन cüन ही थी भार कमोट उन आखरी मिर्च में काट ली हूं एक मिडियम साइज का अलु है और रहा है मैं काट लिए आप अपनी पसंद सहरी सब्सवाइघ सकते हैं फ्रेंड स कम्या कि आधा चमच में घंधी बॉर्डर डालाई हूं तो यह देखे आधा चमच में नमक डाल दिये हैं विद्दि रगधा और इसे थी तीम कुई दाल पका देते हैं तो यह देखे फ्रेंट सम गैस पर डख दिये हैं आधा दियुक्ता पड़काच। एक तरफ मेरा दाल पकड़ा है तब तक मैं सब्जी को फ्राई कर लेती हुँ तो ये देखे फ्रेर्ज्ट अम ते लिए गरम होने के लिए फोरण में सबसे पहले सरसो डाल ले कि और उरत डाल में डाल दी हूं कि यह सब दाल डालकी में तब ही फ्लेवर आता है देखिए फ्रेंट्स हमाँ आधा चमंच रिंग डाल रहें तो हैं कि अमाधा चमंच हींग डाल दी हैं हम इसमें 10-12 कड़ी पत्ता डालाई है है अभरा सारा फूरान जल जा है और मैं डालोंगे प्यार तो एह देखे फ्रेंट्स हम प्यारी डाल गूँ है और इसको कर लोगी स्थाइड तो एह देखे फ्रेंड्स अम समें गाजण, आलू, बी, इसे हरे, में चिसे मिला मेरे प्य करोंगी दो मिनाट तक च्रिस्ट में टमाठर डाली है और मैं फ्राइए कर लूँगी आधर चमच नमक डाले हैं नमक अपने तेज़र कौरें डाले कुझे दाल में भी तो नमक है मैं डाली होrey और सबजी के साफ जही आ इसमें एक चमद समियुम दाले ह Tyakya samber मचा डालें टाकि शामबर में बहूत अच्छा कॉलर सो ऐसे समेरे मिर्च पि तो इसे देखे फ्रेंड्स अब्डों को समघ मेसाल सांबर मेशाला सांबर मशाला की लेच्पी सेयर करूंगी आप लोग के साथ क्योंकि मार्केट वाला उतना अच्छा नहीं लगता है मैं घर में हमेशा सांबर मशाला बनाती हूं और वह ही डालती हूं की तो ये देखे हाम सांभर मसाला डाल दीएऔर ये इन अच्छे से मिक्स पर लेती हूं हम आपक वह लिए थाया है तो आ अधाय में घ्रमिंट्ट्पर मींतना ही तो थेस्ट आता है जो मैं इमली वाला पानी रखी हूं और डालूंगे इसमें, देखे फ्रेंड, इसमें से निकाली हूं, मैं डाल दी है, और मैं इसको 5 मेर तक ढ़क के पकाऊंगी और तब तक मेरा सब्जी भी पाख जागा इसके साथ, तो यह देखे फ्रेंड इस तरह से, पकिने के लिए छ तक मेरी सब्जी पक दी है देखे फ्रेंड्स हमारा सब्जी भी पक गया है अब मैं इसमें डाल डाल देती हूं दाल मेरा पक गया है देखे फ्रेंड्स हम डाल डाल दी है और मैं सब्जी और डाल एक साथ मिक्स कर लेता हूं ज्यादा गाड़ी लग रही है इसमें मैं थोड स्कुरे प्रोड डालें से ठेल टेस्ट आता है कंगता मीटा फिलेवर आते तब असली साउफ इंडियन जैसे हमारा सामभर बनेगा में अब उसमे धनिया पत्त डाल दियुक्त घैसे बड़ियां बनेगा तो मैं आपको सर्फ करके दिखाती हों इधे प्रेंड संब और कितना टेस्टी लग रहा है महिए देखने मेरे तरीके से जरूर ट्राइए बहुत अच्छावाने का फेरेंड़ है अर nut अच्छ पाशन्द मेरा वीडियो पे किरिगा कीदें आप श्यूंट अच्छा लगए किसुब किर ऊहिंひ आप Cr युद्ध talking मेरे प Smells प्रbenट प्लीज बैबाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में